नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रही हैं NEXT9NEWS. Rajasthan Congress में इस वक्त काफी ज्यादा हलचल मची हुई है, जहां एक तरफ कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी भारत जोड़ो यात्रा में व्यस्त हैं। तीन दिसंबर के दिन ये भारत जोड़ो यात्रा राजस्थान में रुख करने वाली है, लेकिन इस यात्रा से पहले सियासत काफी तेज हो चुकी है। दावे किए जा रहे हैं पूर्व उप मुख्यमंत्री सचिन पायलट की, अ, समर्थकों की तरफ से कि अगर यहाँ पर CM पद की दावेदारी को लेकर फैसला नहीं लिया जाएगा तो यहां पर राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा पर काफी बुरा प्रभाव पड़ सकता है। अब तक गहलोत सरकार के यहां पर कई नेता मांग कर चुके हैं। दरअसल आपको बता दें कि पच्चीस सितंबर की रात गहलोत गुट के बानवे विधायकों ने सीपी जोशी को अपना इस्तीफा सौंप दिया। उन पर अब तक फैसला नहीं लिया गया है और CM ashok gehlot भी सचिन पायलट पर अब तंज कसते हुए नजर आ रहे हैं। उन्होंने साफ तौर पर कह दिया है कि पायलट को भला CM कैसे बनाया जा सकता है, जिस आदमी ने गद्दारी की हो, जिसका नाम यहां पर गद्दारी के तौर पर पेश किया जा रहा है। आ, साल दो हज़ार बीस में मानेसर होटल में जाकर बैठ गए थे सचिन पायलट और उनका गुट, और उस वक्त अमित शाह जी भी वहां पर मौजूद थे। ये तमाम सवाल खड़े कर दिए हैं ashok gehlot ने, जिस तरीके से उन्होंने यहां पर तमाम तरीके से खुलकर अपनी बातों को रखा है। अब ashok gehlot के इस बयान के बाद यहां पर कांग्रेस के कई नेता सामने आ रहे हैं सचिन पायलट का समर्थन देते हुए। आपको बता दें कि कांग्रेस नेता rajendra guda जो लगातार सचिन पायलट को समर्थन दे रहे हैं, अब उन्होंने खुलकर अपनी बात रखी है सचिन पायलट के समर्थन में। क्या कुछ कहा है, जरा देखिए ये रिपोर्ट।
कोई बगावत नहीं है, सारा ही आलाकमान की अवहेलना एक भी आदमी नहीं कर सकता और कांग्रेस हाईकमान के आशीर्वाद से सारे एमएलए हैं, उनके आशीर्वाद से सारे मंत्री और मुख्यमंत्री हैं। अपने दम पर गांव के सरपंच नहीं बन सकते, नगर पालिका में और निगम के अंदर पार्षद नहीं बन सकते अपने दम पर। सब कुछ कांग्रेस हाईकमान का आशीर्वाद है, उसकी वजह से बैठे हैं।
दावा तो ये है कि विधायक उनके साथ, ashok gehlot के साथ हैं।
तो ये वन टू वन करा लो ना आप। मैं कह रहा हूँ अस्सी परसेंट एमएलए यदि सचिन पायलट साहब के साथ नहीं हो तो हमारा दावा छोड़ देंगे। को कि उनमें से आपने पांच लोगों को मंत्री क्यों बनाया जो दस दस करोड़ दस दस करोड़ रुपए अमित शाह से लेके आए, उनमें से पांच लोगों को तो आपने मंत्री बना दिया। और ये स्टेट तो उस टाइम में लेते तो ज्यादा बढ़िया था ना। अब, अब ये नए नियम अब क्यों लग रहे हैं? हमारे साथियों को जब, जब हमारे साथी मंत्री बन रहे थे तब तो ये नियम नहीं थे।
अब मुख्यमंत्री जी कि, किस तरीके से बोल रहे हैं, मैं बताना चाह रहा हूं आपको, 80% विधायक यदि सचिन पायलट जी के साथ नहीं होंगे तो हम सचिन जी पायलट अपना दावा छोड़ देंगे मुख्यमंत्री के लिए। वो कह रहे CM नहीं बन सकते, 10 मंत्री, द-, 10 विधायक उनके साथ नहीं है। यदि 80% विधायक सचिन पायलट साहब के साथ नहीं हो तो मैं बताना चाह रहा हूं हम हमारा दावा छोड़ देंगे। तो ये फिर आप वन टू वन कराने में क्यों घबरा रहे हो? सीएलजी की मीटिंग कराओ, वन टू वन कराओ, क्यों, क्यों बैठे हो? कराना चाहिए इसके लिए। तो देखिए, मैं तो इसके लिए यही जानकारी चाहता हूं कि ये जो आलाकमान ने नोटिस दिए थे, उन्हें तो नोटिस पर कार्रवाई हुई, और राजस्थान में जिस तरह की सिस्टम चल रहा है, ये आज दिवंगत आत्मा भंवरलाल जी जो आज उनके वहां सरदार शहर में चुनाव भी हो रहे हैं, गजेंद्र सिंह जी शक्तावत आज उनकी धर्मपत्नी विधायक है, कैसा लग रहा है उनको? उनके बारे में ऐसी बातें कर रहे हैं, पता नहीं निकम्मा, नकारा, गद्दार, ये सब बोलते रहते हैं वो।
CM ने ऐसा बयान दिया हो क्या?
लेकिन मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि सचिन पायलट साहब ये राजस्थान की सेहत के लिए उनसे बढ़िया नेता दूसरा नहीं हो सकता। और वो कह रहे हैं उनके साथ एमएलए नहीं, चार्टर प्लेन में आज ही 4 एमएलए उनके साथ ही गए कल ही। 102 विधायक जो ये बता रहे हैं उनमें से 3 विधायक तो आज भी उनके साथ वहां के वहीं गए हैं। इनके, इनके 102 वालों में से एक मैं खड़ा, और काउंटिंग क्यों नहीं करवा लेते? 80% एमएलए सचिन पायलट साहब के साथ नहीं हो तो हम दावेदारी छोड़ देंगे। ऐसे तो ये इनके वो पैसे लेने वाले जो जिनका नाम निकाल।
आप सभी ने देखा जाना इस रिपोर्ट के जरिए कि किस तरीके से rajendra guda खुलकर अपनी बात रखते हुए नजर आ रहे हैं। देखना दिलचस्प होगा कि आखिरकार यहां पर ashok gehlot के गुट के जो तमाम यहां पर नेता हैं जो सचिन पायलट के समर्थन में उतर रहे हैं, महिलाएं भी सचिन पायलट के समर्थन में उतर रही हैं। देखना होगा कि जिस तरीके से rajendra guda ने पलटवार किया है कि आखिरकार अब राजस्थान की सियासत में क्या नए मोड़ देखने को मिलेंगे। साल 2023 में राजस्थान में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं। देखना दिलचस्प होगा कि जीत किसकी होगी। क्या यहाँ पर सचिन पायलट का सपना पूरा होगा कांग्रेस को एक बार सत्ता में लाने का? इस पर आपकी क्या कुछ राय प्रतिक्रिया है ये आप बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में। और 3 दिसंबर के दिन भारत जोड़ो यात्रा राजस्थान में रुख करने वाली है। इस रिपोर्ट में इतना ही। बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए NEXT9NEWS।